इस वीडियो को देखिए तो दोस्तों आपने डॉंकी प्रोसेस के बारे में तो सुनाई होगा हर साल ऐसे हजारों लाखों लोग लेटिन अमेरिका से मेक्सिको और वहां से यूएस बॉर्डर क्रॉस करके इनलीगली अमेरिका जाते हैं और इन में से बहुत कम लोग बॉर्डर क्रॉस करके अपनी डेस्टिनेशन तक पहुच पाते हैं इसमें एजेंट्स उनसे 30 से 50 लाग तक चार्ज करते हैं बीच में उनको माफिय और पुलिस से भी डील करनी पड़ती है और कुछ लोगों को तो 2 साल तक लग जाते हैं अमेरिका पहुसते पहुसते उनको 10-10 दिन जंगल में रहना पढ़ जाता है बीना पानी और बीना खाने के और काफी लोगों की तो इसी बीच जान भी चली जाती है अगर कैसे तैसे आपने US border cross कर लिया फिर आपसे asylum application फिल करवाई जाती है आपका agent जिसको आपने पैसे दिये थे वो आपको एक lawyer hire कराता है migrants का lawyer ही उनकी asylum application को court में आगे बढ़ाता है और वो आपके भिहाव पे US government को ये बताता है कि आप अपनी country में safe नहीं है और इसलिए उन्हें US का permanent asylum चाहिए और जानकर ही पसंद आयो तो guys सब्सक्राइब करना ना बुले